हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी। तो आज आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा Deworming करने का बिल्कुल सही तरीका। अगर आप इस तरीके से Deworming करोगे तो 100% आपकी Deworming सक्सेसफुल होगी और वो आपके डॉग पर काम भी करेगी। और दोस्तों Deworming हमें कब करनी चाहिए, है ना, और इसके साथ साथ ये भी बताऊंगा कि Deworming क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है, सभी वीडियो में क्यों बोला जाता है कि Deworming कीजिए, Deworming कीजिए। दोस्तों कुछ भाई Deworming करते तो हैं लेकिन काम नहीं करती 100%, उनकी मनी भी वेस्ट जाती है, टाइम वेस्ट, सब कुछ वेस्ट जाता है, ठीक है। तो दोस्तों आज मैं बताऊंगा आपको बिल्कुल सही तरीका, ठीक है। अगर आप इस तरीके से करोगे तो 100% आपके डॉग पर काम करेगी। तो क्या वो तरीका है, पूरी information जानने के लिए आपको ये वीडियो बिल्कुल एंड तक देखनी पड़ेगी। तो दोस्तों बिल्कुल एंड तक ये वीडियो देखना और वीडियो अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक कर देना और शेयर ज़रूर कर देना ताकि सभी भाई इस बात को जान सके, क्योंकि अभी तक बहुत से भाई ऐसे नहीं जानते, तो प्लीज़ शेयर ज़रूर करना। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Deworming की बात करते हैं। बहुत से भाई को Deworming के बारे में पता है, बहुत से भाइयों को नहीं पता। Deworming होती क्या है। Deworming सीधा सीधा उसका मतलब होता है पपी के या फिर डॉग के पेट के कीड़ों को मारना, ठीक है। पपी के पेट के कीड़ों को मारना या फिर डॉग के कीड़ों को ख़त्म करना। ये करते क्या हैं दोस्तों, आपके डॉग पर अलग-अलग तरीके से इफेक्ट करते हैं। सबसे बड़ा इनका इफेक्ट होता है, ठीक है, आपके डॉग की हेल्थ को ग्रो होने से रोकना। आपका डॉग ग्रो नहीं होगा, चाहे पपी हो डॉग हो, आप उसको कितनी भी महंगी फीड दे दोगे, लाख की फीड, 1.5 लाख की, लेकिन आपका जो डॉग है ना बिल्कुल ज़ीरो रिजल्ट देगा, वो मोटा तगड़ा नहीं होगा और ज़्यादा बीमारी उसको लगती जाएंगी। तो अगर आपको अपने डॉग को हेल्थी बनाना है तो इन कीड़ों को ख़त्म करना पड़ेगा। दोस्तों अब आपने सोचा कीड़े हैं, लेकिन इनके भी टाइप्स होते हैं, अलग-अलग तरीके के होते हैं। टैप वॉर्म्स होते हैं, विप वॉर्म्स होते हैं, राउंड वॉर्म्स होते हैं, ठीक है, और आपके बहुत सारे वॉर्म्स अलग-अलग तरीके के होते हैं। तो ये अलग-अलग तरीके से आपके डॉग को इफेक्ट करते हैं। तो दोस्तों अब कुछ भाइयों को तो ये क्वेश्चन रहता है, सर हमें तो Deworming के बारे में पता ही नहीं था, हमारा तो डॉग बड़ा हो चुका है। तो आप जब भी स्टार्ट कर सकते हो, लेकिन इसका सही तरीका यह है, अगर आपके पास पपी है तो पपी की एज से आप स्टार्ट कीजिए Deworming करना। Deworming करनी कब कब चाहिए, <clears throat> सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपके पास पपी है तो पर वीक में एक बार Deworming ज़रूर करनी चाहिए, हफ्ते में एक बार, ठीक है। अगर आपको Deworming करते करते टाइम हो चुका है, आपके जो डॉग की एज हो भी थोड़ी बढ़ गई है, छः महीने सात महीने, तो आप पर मंथ Deworming कर सकते हो, मतलब महीने में एक बार। अगर दोस्तों आपकी Deworming, ठीक है, अब चलो मैं आपको बता देता हूँ हमें Deworming कब करनी चाहिए, हमें पता कैसे चले कि हमारे डॉग को Deworming की ज़रूरत है। इस चीज़ के बारे, इस चीज़ बताने के बाद में मैं आपको बताऊंगा Deworming करने का सही तरीका, तो वो जानने के लिए बिल्कुल एंड तक इस वीडियो को ज़रूर देखना। तो दोस्तों आपका डॉग खुद बताएगा कि उसको Deworming की ज़रूरत है। अगर Deworming की ज़रूरत नहीं भी है तो भी आप Deworming कीजिए हफ्ते में एक बार। अगर आपको Deworming करते करते टाइम हो चुका है तो महीने में एक बार, ठीक है।
तो दोस्तों कब करनी चाहिए? हमारा डॉग खुद सिम्टम्स देगा, वो कुछ ऐसी हरकतें करेगा जिससे हमें 100% कन्फर्म हो जाएगा कि इसको Deworming की ज़रूरत है। जैसे वो गंदगी खाने लगेगा, अगर आप उसको बाहर घुमाने ले जाओगे तो वो घास खाने लगेगा, मिट्टी खाने लगेगा, ठीक है, लकड़ी मुंह में चबाने लगेगा, अंदर ले जाएगा, ठीक है, उल्टी सीधी बहुत सी चीज़ें खाने लग जाएगा, कई बार तो अपनी पोटी खुद भी खा जाता है वो। तो दोस्तों ये बहुत बड़े साइन है कि आपके डॉग के पेट में कीड़े हैं, उनको ख़त्म करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपका डॉग ऐसा इसलिए करता है ताकि वो खुद अपनी Deworming कर सके, ठीक है। तो दोस्तों अब हमें खुद करनी पड़ेगी उसकी Deworming, है ना। ये तो था कब करनी चाहिए। तो आपको अगर आपका डॉग ये सब सिंबल दे रहा है तो समझ लीजिए आपके डॉग को Deworming की ज़रूरत है। अब Deworming करने का सही तरीके के ऊपर हम बात कर लेते हैं। दोस्तों Deworming करने में आप गलती क्या करते हो, एक तो आप सही टैबलेट नहीं खरीदते डिवॉर्मर। मैं आपको कुछ डिवॉर्मर बता देता हूँ, वॉरेक्स, पैराजिसम, ठीक है, आपका कैनाइन डिवॉर्मर और सबसे best, one of the best drontal plus. ये कुछ ऐसे डिवॉर्मर हैं जिसमें मैनकाइंड भी बहुत अच्छा रिजल्ट देती है टैबलेट में। ये बहुत ऐसे रिजल्ट, मतलब इतने अमेजिंग रिजल्ट है मैन drontal plus के, तो दोस्तों कहना मतलब कम ही है। आप एक बेस्ट डिवॉर्मर खरीदिए। अगर आपके पास पपी है, अगर उसका वेट 10 किलो से कम है तो लिक्विड फॉर्म में आएगा, ठीक है। अगर आपके पास डॉग है जिसका वेट 10 किलो से ऊपर है तो टैबलेट्स आएंगी, 10 किलो पर एक टैबलेट दी जाती है दोस्तों, ठीक है। आप जाइए स्टोर पर, सबसे पहले एक बेस्ट डिवॉर्मर खरीदिए जिसके रिजल्ट अच्छे हों। आप कोई भी ऐसा नॉर्मल वगैरह यूज़ मत कीजिए, अच्छा से डिवॉर्मर यूज़ कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको अच्छा डिवॉर्मर खरीदना है। कुछ भाई यहीं पर गलती कर देते हैं, गलत डिवॉर्मर खरीद लेते हैं, ठीक है। अब उसको देने का सही तरीका दोस्तों, कुछ भाई क्या करते हैं, उसको डॉग देखो गोली तो खाएगा नहीं ना, लिक्विड पीता, कोई दवाई पीता ही नहीं है, तो दोस्तों वो क्या करते हैं, खाने में दे देते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। कैल्शियम वगैरह चलता है लेकिन ये Deworming है, अगर आप इसको अलग दोगे तो ये बेस्ट रिजल्ट देगी। तो आपको क्या करना है, जब आपका डॉग शाम को खाना खा ले, जब सोने से पहले खाना खा लेता है, फिर आप उसको घुमाने के लिए लेके जाते हो, जब वो पॉटी कर देना तो उस टाइम के बाद जब आप उसको घर पे लेके आते हो तो जितना उसका वेट है, अगर 10 किलो से कम है तो लिक्विड उसके पास मेंशन, उसके ऊपर मेंशन होता है। अगर वेट ज़्यादा है 10 किलो से ऊपर तो टैबलेट, जैसे 20 किलो का डॉग है तो 2 टैबलेट, 30 किलो का है तो 3 टैबलेट लीजिए। आपके डॉग के मुंह ओपन करके डायरेक्ट उसके मुंह में रख दीजिए और उसका मुंह ऊपर कर दीजिए, जिससे कि क्या होगा, वो टैबलेट अंदर चली जाएगी, ठीक है। और दोस्तों डायरेक्ट दी गई टैबलेट बहुत अच्छा काम करती है, पेट में जा कर के, खाली पेट है उसका, वॉर्म्स अभी बाहर निकलेंगे तो वो बहुत अच्छा काम करेगी, आपके डॉग के वॉर्म्स को बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर देगी। मैंने आपको टाइप्स भी बता दिए वॉर्म्स के कितने होते हैं, ठीक है। और दोस्तों अब आपको क्या करना है, और हाँ, Deworming करने से पहले अगर आपको एक सही Deworming करनी है तो सबसे पहले आपके डॉग का बॉडी वेट जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कुछ भाई क्या करते हैं, गोदी में लिया, तुक्का लगा के गोली दे देते हैं या दवाई दे देते हैं। आपको ऐसा नहीं करना, इसी के कारण आपकी Deworming सक्सेसफुल नहीं हो पाती।
तो दोस्तों प्लीज़ जाइए किसी भी शॉप पर, पहले वेट कीजिए आप अपने डॉग का, पपी का, फिर उस हिसाब से टैबलेट दीजिए। और दोस्तों कभी भी पपी को दूध मत दीजिए, क्योंकि क्यों नहीं देना चाहिए, देखो मैं आपको इस वीडियो में ये भी बता देता हूँ, क्योंकि ये आपके पपी के जो वॉर्म्स हैं उनको जनरेट करता है, उनको सपोर्ट करता है, उससे ज़्यादा वॉर्म्स होते हैं आपके डॉग की हेल्थ बिगड़ती है। तो दोस्तों मैंने प्रॉपर आपको Deworming के बारे में बता दिया है, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, ठीक है। लाइक ज़रूर करना, कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी। दोस्तों मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, प्लीज़ शेयर दिस वीडियो ताकि सभी भाई इस, इस बारे में जान सकें Deworming के बारे में, ठीक है। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thanks for watching, please subscribe my channel.